जब बच्चों को आगे बढ़ने का बविश माना जाता है जिन बच्चों के उनके माबाप दिन रात मेहनत कर उन्हें पढ़ाते हैं वही कुछ ऐसे भी बच्चे जो आज भी गरीबी की जिन्दगी व्यतित कर रहे हैं गरीबी की वजह से उन्हें मुनसिवल स्कूल में अपनी पढ़ाई करनी पढ़ती है उन्हें अधिक सिक्षा प्राप्त करने के लिए पैसे की ज़रुरत होती है लेकिन वो थम जाते है क्योंकि वो उन पढ़ाई के लिए आखिर पैसे लाए तो लाए कहा से लेकिन इनी बच्चों के मदद के लिए कई से संसाय हैं जो आगे बढ़ कर उनका साथ देती है लेकिन एक हद तक क्योंकि भारत में गरीब इतनी जादा है कि ऐसे बच्चों की संक्या जादा होती है और मददगार कम होते हैं ऐसा ही कुछ देखने को मिला अंधेरी साथ बंगला वर्सवा में देखने को बिदाओ धनी डेली अग्सटेश विए वन पाइसा अंधेर श्रीश तो में तो हम इनको डिस्प्रम में रखने हैं को डिस्प्रम ज़रा भी नहीं है क्योंकि यह अंडरप्रियूड बच्चे हैं इनके जो पेरेंट्स हैं वह वास्टमेन हैं कोई रिक्षा ड्राइवर है को कोई है पर यह बाक्ते इदर उदर को कंट्रोल कर डिस्प्रम सिखाते हैं क्या अपने नाखुन काट किया और वारे पूरे एरिया में अंधेरी एरिया में 11 क्लासी क्रिवन 11 क्लासी क्लासी हैं तो डिफरेंट टीचर फ्रॉम केजी टू नाइन स्टेंडर वी टेक टूदेंट और वी गिपनें फ्री एजुकेशन और वी गिवन फूट पाथ वी आल्सो गिव देम लोटिंग फूडि सब्सक्राइब करता है कि ग्यान एक एसी ऐसी भगवान की वरदान है एक ऐसा वरदान है भगवान ने दिया हुआ जो कहीं भी और किसी भी रूप में प्राप्ट किया जा सकता है तो यह बच्चे आशा के संस्ता के और से यहां पर दो टीचर आयो हैं जिसे हमने बात की बच्चों को जो कि गरीबी रेखा से नीचे बच्चे हैं जो जिनके पेरेंट्स यानि कि जिनके माबाप कोई वाच्मेन है यानि कि पड़े लिखे नहीं हैं उनके बच्चे बीएमसी के स्कूल में जाकर पढ़ाई करते हैं और क्या पता इस देश का भाग इन छोटे बच् कैमेरमेंट दुशार के साथ मैं प्रनाफशा तहल का 24 न्यूस मॉंबाई